गैस, कब्ज और एसिडिटी जैसी पाचन संबंधित दिक्कतें खान पान में गड़बड़ी के कारण पैदा होती है। शरीर में गैस तब बनने लगती है जब व्यक्ति ज़्यादा खट्टा, तीखा, मसाले वाला खाना, देर रात तक जागना, पानी कम पीना, गुस्सा, चिंता, बहुत देर तक एक ही जगह पर बैठा रहता है, तब होता है। इसके अलावा यदि कोई हफ्ते में तीन दिन से अधिक वक्त तक फ्रेश नहीं होता है तो समझिए उसे कब्ज हो गई है। इसका तत्काल इलाज बहुत ज़रूरी है। इन दोनों ही समस्याओं में किचन में मौजूद कुछ खास चीज़ों का सेवन करने से न सिर्फ पेट की गैस बल्कि कब्ज जैसी दिक्कतें भी बड़ी आसानी से छुटकारा पाया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं कब्ज और गैस की दिक्कतें से छुटकारा पाने के लिए घरेलू उपाय हम क्या-क्या कर सकते हैं जो बहुत ही कारगर है और तुरंत ही इसका रिजल्ट मिलता है। पहला है सौंफ का पानी। एक कप उबले हुए पानी में एक चम्मच सौंफ मिलाकर रात भर के लिए रख दें। सुबह इसे छान लें और इसमें एक चम्मच शहद मिलाकर इसे पी लें। इस मिश्रण को दिन में तीन बार पीने से पेट की गर्मी और एसिडिटी की समस्याएं दूर हो जाएगी। इससे पेट का फूलना और गैस की समस्याएं भी दूर हो जाती है। दूसरा है एलोवेरा का जूस पिएं। एलोवेरा जूस आपके आंत में पानी की मात्रा को बढ़ाने के साथ कब्ज की समस्याओं को भी दूर करता है। इसके लिए आधा कप एलोवेरा का जूस का सेवन करके आप पेट की जलन को भी दूर कर सकते हैं। अगला है जीरा। भुना हुआ जीरा ठंडे पानी के साथ खा लें, इससे आपको गैस से राहत मिलेगी। चौथा है अदरक। अगर आपको लगातार पेट में गैस बनती है तो रोजाना दो से तीन बार जरा से अदरक के रस में उतना ही शहद मिलाकर खाएं। यह आपके पेट के गैस को कम करने में मदद करेगा और साथ ही आपकी पाचन क्रिया को भी मजबूत करेगा। पांचवा है नींबू। भोजन में काला नमक, आधा नींबू, सिका जीरा, हींग और सलाद की मात्रा बढ़ाएं। इससे कब्ज के साथ ही पेट से जुड़ी समस्याएं और बीमारियां भी दूर हो जाती हैं।